तो गाइस हमारे लॉस सेंटोस के पुलिस वाले यार बहुत ही ज़्यादा अमीर हो चुके हैं। मुझे अभी भी पता चला है, उन्होंने खोला है एक नया नया कार शोरूम और वही शोरूम मैं देखने जा रहा हूँ। ये पुलिस वालों के पास इतना पैसा आ कहाँ से रहा है कि ये शोरूम पे शोरूम खोलते जा रहे हैं। ये देख सकते हो, ये इनका पूरा का पूरा शोरूम है और यहाँ पर क्या चल रहा है? अरे सर, यहाँ पर क्या चल रहा है? ये गाड़ियाँ किसकी है? ये सारी गाड़ियाँ मेरी है और ये शोरूम भी मेरा है। मैं इस शोरूम में खतरनाक खतरनाक मिलिट्री व्हीकल्स यूज़ करने वाला हूँ। क्या आप इस शोरूम पे ये मिलिट्री व्हीकल्स बेचोगे? सोचो, पुलिस वाले ने एक शोरूम खोला है और उसमें वो मिलिट्री व्हीकल्स बेचने वाला है। ये मिलिट्री व्हीकल्स तो कितने ज़्यादा खतरनाक है। सबके ऊपर कुछ ना कुछ गन लगी हुई है या फिर मिसाइल्स लगी हुई है। ये तो सही में बहुत ही ज़्यादा खतरनाक है। अरे सर सर मेरी बात सुनो, आपका सबसे पहला कस्टमर मैं बनना चाहता हूँ। बताओ बताओ, कौन सी गाड़ी खरीदना चाहोगे? मुझे मुझे आप कोई सी भी गाड़ी दो, ये वाली दे दो। ए, नीचे उतर, तुझे पता है वो गाड़ी 50 मिलियन डॉलर्स की है। क्या 50 मिलियन डॉलर की? हाँ 50 मिलियन डॉलर की, क्योंकि इस मिलिट्री व्हीकल ने 1950 में लड़ाई करी थी। इस व्हीकल को वॉर में यूज़ किया था, इसलिए इतनी महँगी है। ये तो सही में बहुत ही ज़्यादा महँगी है। क्या मैं इसकी टेस्ट ड्राइव ले सकता हूँ? फिर मैं इसको खरीद लूँगा। क्या तुम्हारे पास 50 मिलियन डॉलर्स हैं? अब, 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 हाँ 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 है, है, है। तुम्हारी शक्ल, कपड़े और गाड़ी तीनों देख के मुझे नहीं लगता तुमने कभी 50 मिलियन डॉलर सपने में भी देखे होंगे। अरे अंकल क्या बोल रहे हो, मेरे पास बहुत पैसा है, मुझे टेस्ट ड्राइव करने दो। नहीं, कोई टेस्ट ड्राइव नहीं मिलेगी, पहले पैसा फिर टेस्ट ड्राइव। निकल जाओ यहाँ से। अरे जा रहा हूँ जा रहा हूँ, वैसे भी इन घटिया गाड़ियों से मुझे कोई रिलेशन नहीं है, कितनी गंदी गाड़ियां हैं। आपका शोरूम कभी नहीं चलेगा, बददुआ लगे मेरी। चलो यहाँ से चलते हैं। यहाँ पर कितने सारे मिलिट्री वाले खड़े सिक्योरिटी के लिए, मुझे नहीं लगता यहाँ पर कोई चोरी कर सकता है। एक सेकंड एक सेकंड, हर जगह मिलिट्री वाले खड़े हैं, पर लास्ट में जो ये गाड़ी खड़ी है उस पर कोई मिलिट्री वाला नहीं खड़ा। चलो चलो चुपचाप से चलते हैं और इस गाड़ी को यहाँ से निकालने का ट्राई करते हैं। अगर मैं शोरूम के ओनर को बोलूँगा कि मुझे टेस्ट ड्राइव करने दे तो तो देगा नहीं, मुझे ऐसे ही लेके निकलना पड़ेगा। चलो चुपचाप से बैठ जाते हैं इसमें। अरे रुक जाओ, गाड़ी कहाँ लेके जा रहे हो? अरे भागो यहाँ से। अरे चोर चोर चोर, हमारी गाड़ी लेके जा रहा है, पकड़ो इसको। Bye bye. तो गाइस अभी आप देख सकते हो हमने एक खतरनाक सी मिलिट्री व्हीकल चुरा ली है। ये कितनी ज्यादा खतरनाक लग रही है। बाकी सारी व्हीकल्स की तरह इसमें यार मिसाइल्स या फिर वेपन तो नहीं लगे हुए, पर ये बहुत ही ज्यादा खतरनाक है और हमने इसको चुरा लिया है। कितनी ज्यादा बढ़िया लग रही है, पर वो 50 मिलियन वाली और भी ज्यादा खतरनाक है।
और भी इनके पास बहुत खतरनाक खतरनाक मिलिट्री व्हीकल्स थी। तो आज मैंने सोचा है मैं इनकी सारी की सारी मिलिट्री व्हीकल्स चुराने वाला हूँ। नया नया शोरूम खुला है, इसलिए उधर बहुत ही ज़्यादा भीड़ होने वाली है। तो भीड़ के बीच में हम जाएँगे और इनकी सारी की सारी गाड़ियाँ चुराएँगे। अभी फ़िलहाल मुझे इस वाली गाड़ी को छुपा के रखना पड़ेगा तो फटाफट से लेके चलते हैं और इस ब्रिज के नीचे हम इस गाड़ी को छुपाने वाले हैं। सामने कोई रोड नहीं है तो कोई इसको देख नहीं सकता। रोड सिर्फ़ इसके ऊपर है और नीचे भी कोई देख नहीं पाएगा। फटाफट से अपनी गाड़ी को यहाँ पर करते हैं। तो गाइस हमने आज की सबसे पहली मिलिट्री व्हीकल चुरा ली है। पर एक मिलिट्री व्हीकल से हमारा क्या होने वाला है? मुझे तो पूरा मिलिट्री व्हीकल्स का कलेक्शन बनाना है। तो आज उस पुलिस वाले के शोरूम से मैं सारी की सारी मिलिट्री व्हीकल्स उड़ाने वाला हूँ। चोरी करना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल होने वाला है, पर हम कैसे भी करके चुरा के रहेंगे। तो गाइस अगर आप चाहते हो मैं सारी की सारी गाड़ियाँ चुरा लूँ और अपना एक खतरनाक सा मिलिट्री कार कलेक्शन बना लूँ तो फटाफट से वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब तो सब्सक्राइब कर देना। और गाइस अगर आपको मिलिट्री व्हीकल चाहिए, मैं अपने कलेक्शन में आपको एक मिलिट्री व्हीकल दे सकता हूँ। उसके लिए आपको कमेंट करना पड़ेगा मिलिट्री कार। अगर आप मिलिट्री कार कमेंट करोगे तो आपको एक खतरनाक सी मिलिट्री की कार मिल सकती है। तो फटाफट से कमेंट कर देना और चलते अपनी अगली गाड़ी चुराने।
मेरे आर्मी वालों, मेरी बात सुनो, हमारा शोरूम आज खुल चुका है और सबसे पहले दिन ही हमारी एक मिलिट्री व्हीकल चोरी हो चुकी है। ये बिल्कुल भी अच्छी बात नहीं है। हमें अपनी सिक्योरिटी को और बढ़ाना पड़ेगा, हमें हर जगह ध्यान देना पड़ेगा, कोई चोर आ ना जाए। और स्पेशली वो काला गरीब लड़का, उसने हमारी गाड़ी चुराई है। अगली बार वो दिखे तो उसको हम नंगा करके कोयले पे लिटा के बेल्टों से मारेंगे।
अरे ये लोग तो मेरे बारे में बातें कर रहे हैं, मुझे नंगा करके कोयलों में बिठा के मारेंगे। मेरे को नहीं मरना, चुपचाप से यहाँ से निकल लेते हैं। ये लोग बात कर रहे हैं और हम चलते हैं इनके शोरूम में। तो गाइस सर अभी आप देख सकते हो हम जाने वाले इस पुलिस वाले के शोरूम से, जहाँ से हमने एक गाड़ी ऑलरेडी चुरा ली है। और ये सारे के सारे लगता है मिलिट्री वाले और इनका ओनर अभी भी बाहर ही खड़े हैं और इनका शोरूम यहाँ पर खुल चुका है। तो फटाफट से चलते देखते हैं इनके पास और कौन कौन सी गाड़ियाँ हैं। तो अभी आप देख सकते हो हम यहाँ पर आ चुके हैं और यहाँ पर भी मिलिट्री वाले खड़े हैं, पर इनको पता नहीं कि मैंने इनकी पहले गाड़ी चुराई थी। और आप देख सकते हो ये कितना खतरनाक शोरूम है बना हुआ है। और ये क्या, वो 50 मिलियन वाली, वो 50 मिलियन वाली गाड़ी को इन्होंने यार ये बैरिकेड्स के अंदर डाल दिया ताकि कोई चोरी नहीं कर पाए। मुझे लगता है ये मेरी वजह से हुआ है। और देख सकते हो यहाँ पर ये खतरनाक सी मिनी गन जिसमें लगी हुई है और पीछे मिनी गन लगी हुई है। यहाँ पर कोई आपका दोस्त हो तो वो आगे खड़ा हो सकता है और एक और दोस्त पीछे खड़ा हो सकता है और फिर मारो सबको। और ये वाली गाड़ी भी बहुत ही खतरनाक मुझे लग रही थी, इसके टायर कुछ अलग ही है। और ये तो हमारी है ही खतरनाक सी मिलिट्री की पूरी बुलेट प्रूफ व्हीकल। इसमें अगर हम अंदर बैठ गए तो हमें हवा भी छू नहीं सकती, ये बहुत ही खतरनाक है। और ये ये गाड़ी अभी मैं चुराने की सोच रहा हूँ, थोड़ा धीरे बात करनी पड़ेगी वरना किसी को पता चल जाएगा। ये गाड़ी सबसे ज्यादा खतरनाक है, ये बहुत ही ज्यादा छोटी है और इसके आगे मिसाइल भी लगी हुई है। तो इनका शोरूम तो बहुत ही अच्छा है। अब यहाँ पे कोई दूसरा रास्ता देख लेते हैं यहाँ से निकलने के लिए। क्या कोई दूसरा रास्ता हमें यहाँ पर मिलेगा? मुझे नहीं लगता यहाँ पर कोई दूसरा रास्ता है और मुझे लगता है यहाँ पर और भी मिलिट्री की गाड़ी आने वाली है, पर अभी सिर्फ यही वाली गाड़ियां चाहिए। तो बिना किसी देर के छोटी वाली गाड़ी के अंदर बैठते और यहाँ से निकलते हैं।
अरे तुम ये क्या कर रहे हो? इन गाड़ियों में बैठना अलाउड नहीं है।
अरे आंटी मेरे लिए सब अलाउड है, सबके सब साइड जाओ और मैं इस गाड़ी को लेके जा रहा हूँ।
अरे ये गाड़ी कहाँ जा रही है? पकड़ो इसको।
अबे तेरी तो ऐसी की तैसी, ये ले सबको मार दूंगा। तो इन फटाफट से मिलिट्री वालों को मारते हैं। ये गाड़ी तो सही में बहुत ही ज्यादा खतरनाक है, इसमें मैं खतरनाक सी लेजर्स उन लोगों को मार पा रहा हूँ और इसको लेके फटाफट से निकलते हैं। उससे पहले कि सारी की सारी इनकी फोर्स आ जाए, मैं आ रहा हूँ, हट जाओ। ये लो, सबको गोली मार दूंगा। Bye bye uncle. अरे ये क्या, ये पुलिस वाले कहाँ से आ गए? इतनी जल्दी कैसे आ गए ये लोग? अभी अभी तो मैंने इसको चुराया था। तुम्हारी तो ये लो, सबको गोली मार दूंगा। मुझे इस गाड़ी को और भी तेज भगाना पड़ेगा, इसको कहीं ना कहीं सेफ जगह लेके जाना पड़ेगा। अबे ये लोग तो मेरे पीछे ही आते जा रहे हैं। चलो अपनी गाड़ी को लेके यहाँ से निकलते, ये पुलिस वाला है, इसको मारते मिसाइल। अबे बच गया बच गया, ये ये ले, और हमने इसको उड़ा दिया। अरे अब कौन आ गया? ये ले तेरी तो ऐसी की तैसी, मुझे बाहर जा रहा है ये बिशु। और ये देखो इसको भी हमने यहाँ पर उड़ा दिया है। जो भी आएगा हम उसको उड़ा डालेंगे। ये हेलीकॉप्टर में हमारे ऊपर उड़ रहा है। तुम्हारी तो ये लो, इसको फटाफट से मारते हैं, ये निकल यहाँ से। इसको भी हमने उड़ा दिया। यहाँ पर तो बहुत सारे पुलिस वाले आते जा रहे हैं। मुझे लगता है उस पुलिस वाले की जान पहचान सही में बहुत ही ज्यादा है। मैंने जस्ट अभी भी चोरी करी थी और इतने सारे पुलिस वाले आ चुके हैं, पर ये हमारा कुछ नहीं कर सकते क्योंकि ये छोटा सा मिनी टैंक बहुत ही ज्यादा पावरफुल है और ये पूरा का पूरा बुलेट प्रूफ ही है, तो कोई हमारा कुछ नहीं कर सकता। फटाफट से पुलिस एस्केप कराते हैं, जो भी मेरे सामने आएगा मैं उसको उड़ा दूंगा, कोई भी मेरे से बच नहीं सकता। फटाफट से पुलिस एस्केप करवाते हैं, फटाफट से पुलिस एस्केप करवाते हैं ताकि फिर अपनी गाड़ी को भी हम छुपा पाए। तो गाइस यार अभी आप देख सकते हो हम आ चुके हैं अपनी वापस से बढ़िया लोकेशन पर आप अपनी इस खतरनाक से टैंक को छुपाने, और यहाँ पर हमने इसको छुपा दिया है। फटाफट से उतर हैं और आप देख सकते हो मैं सारा का सारा रोड पर ये इसका घसीटे घसीटे करके आया हूँ, तो हर जगह कोई भी ट्रैक कर सकता है। तो उसके बाद उसका भी मेरे पास बहुत ही तगड़ा इलाज है, जहां पर भी ये रोड बने हुए मैं इधर सब जगह बॉम्ब लगा दूंगा और फिर जाके यहाँ पे छुप जाऊंगा और सबको ब्लास्ट कर दूंगा। और आप देख सकते हो यहाँ हमने बॉम्ब लगाए तो यहाँ पे सारा का सारा गायब हो चुका है, अब कहीं से नहीं दिख रहा कि हम कहां से आए थे। तो गाइस हमने अपनी दूसरी मिलिट्री व्हीकल भी चुरा ली है। अब बारी अपनी अगली मिलिट्री व्हीकल चुराने की, और इस बार मैं ऐसे नहीं जा सकता, मुझे अपना भेस बदलना पड़ेगा वरना मुझे कोई भी पहचान सकता है। तो चलते हैं कुछ खतरनाक बन के।
ये मेरे शोरूम में क्या चल रहा है? मेरे शोरूम में गाड़ियाँ चोरी हो रही है। जब मेरा शोरूम खुला था तब चोरी हुई। उसके बाद मेरा खतरनाक सा मिलिट्री छोटा टैंक, उसके बाद मेरा मिलिट्री छोटू टैंक भी चोरी हो गया। इसलिए मैंने पूरी की पूरी मिलिट्री अपने पास बुला ली है। पहले मेरे साथ सिर्फ़ दस जने काम करते थे, अब मेरे पास सौ मिलिट्री वाले काम करेंगे। और इनके साथ मिलिट्री टैंक भी है। जिस भी चोर को ये देखेंगे उसको भून डालेंगे। मेरे मिलिट्री ऑफिसर्स तैयार हो जाओ, चोर कभी भी आता ही होगा।
Okay sir.
Tan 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 आ गया। आप देख सकते हो दुनिया का पुलिस वाला तो मैं बन गया, पर मुझे बाइक अभी भी चलाने आई। बाइक तो मुझे अभी भी चलाना नहीं आती। तो गाइस सर आप देख सकते हो मैं बन चुका हूँ एक खतरनाक सा पुलिस वाला और ये पुलिस की बाइक भी मैंने ले ली है। कपड़े और बाइक दोनों भाड़े पर लेके आया हूँ, पर आप टेंशन मत लो, ये हमारा काम आसान करने वाली है। चलो फटाफट से चलते हैं और हमारे पुलिस शोरूम पर वापस से गा अरे मैं तो गाड़ी चोरी करने आया था, ये टैंक और ये इतने सारे मिलिट्री वाले यहाँ पर कैसा गए? कोई बात नहीं, मैं एक पुलिस वाला हूँ, मैं एक पुलिस वाला हूँ, मुझे बिल्कुल ढंग से बात करनी पड़ेगी।
हेलो ऑफिसर, कैसे हो? अरे आप कौन है?
मैं हूँ आपके पास वाले शहर का पुलिस इंस्पेक्टर।
मुझे पता चला है कि आपने यहाँ पर एक खतरनाक सा पुलिस कार शोरूम खोला है। नहीं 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 सर, मिलिट्री कार शोरूम।
ओह अच्छा, मिलिट्री कार शोरूम। मुझे कोई गाड़ी खरीदनी है, क्या आप मुझे गाड़ी दिखा सकते हैं?
हाँ सर, मैं आपको गाड़ी दिखाऊँगा, पर सर मैं आपको कुछ कहना चाहता हूँ।
हाँ हाँ बोलो बोलो।
सर मैंने आपको कहीं देखा देखा लगता है।
<coughs> अब, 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 पे, पेपर में देखा होगा, मेरी खबरें छपती रहती है। आओ फटाफट से, मेरे पास टाइम नहीं है, मुझे गाड़ी दिखाओ। तो गाइस अभी आप देख सकते हो मैंने उस ओनर को फिर से पागल बना दिया और मैं इसके शोरूम में घुस चुका हूँ। नकली दाढ़ी ने बिल्कुल अच्छी तरह काम किया अपना।
देखिए सर, ये मिलिट्री व्हीकल बहुत खतरनाक है। इसमें टोटल सात जने बैठ सकते हैं, दो ऊपर एक आगे चार पीछे। इसमें आप अपने खतरनाक वेपन्स और बहुत दिनों के लिए खाना भी स्टोर कर सकते हैं।
मुझे खाना वाना स्टोर नहीं करना, कुछ नया दिखाओ।
ये देखिए सर, हमारी सबसे खतरनाक पावरफुल मिलिट्री व्हीकल। ये व्हीकल इतनी पावरफुल है, इसमें आप भले आरपीजी भी मारोगे तो इसको कुछ नहीं होगा।
ओह नाइस नाइस, पर मेरे पे कोई आरपीजी अटैक नहीं करने वाला। मुझे ये वाली अच्छी लग रही है, ये कैसी गाड़ी है?
अरे सर, ये गाड़ी तो बहुत ही खतरनाक है। ये एक मॉन्स्टर ट्रक है, पर मिलिट्री मॉन्स्टर ट्रक। ये पहाड़ों पर ऐसे चलती है जैसे वो एक मक्खन, और ये गाड़ी पानी पर भी चलती है।
क्या ये गाड़ी पानी में भी चलती है? ये तो बहुत ही खतरनाक है, मैं यही लूँगा। कितने की है ये?
सर ये गाड़ी वैसे तो पंद्रह मिलियन की, पर मैं आपको स्पेशल डिस्काउंट देने वाला हूँ।
अरे थैंक यू थैंक यू. कितने की पड़ेगी मुझे?
सर आपके लिए पंद्रह मिलियन
है। नॉर्मल प्राइस पंद्रह मिलियन और मेरे लिए पंद्रह मिलियन?
हाँ सर, पर आपके लिए मैं इस गाड़ी को पूरा साफ करके दूँगा।
ओह नाइस नाइस। अच्छा ठीक है, मैं यही गाड़ी खरीदूँगा। फटाफट से आप पेपर ले आओ।
आइए सर, मेरे ऑफिस में बात करते हैं।
नहीं नहीं, आप लेके आओ ना, मैं इधर खड़ा हूँ।
नहीं नहीं सर, आपको ऑफिस में तो आना पड़ेगा। आइए आइए।
अच्छा ठीक है चलो। अरे मुझे इसका ऑफिस में जाना ही नहीं है, अगर ये जाएगा तभी तो मैं गाड़ी चुरा पाऊँगा।
आइए सर आइए।
सर क्या आप तैयार है अपने पेपर साइन करने के लिए?
हाँ मैं पेपर साइनिंग के लिए तैयार हूँ। <coughs> क्या मुझे पानी मिल सकता है?
हाँ सर अभी लाता हूँ, आपके लिए अभी पानी लाता हूँ। हमारे पास अलग अलग तरह के पानी है, काला पानी, पीला पानी, लाल पानी, पीला पानी, नीला पानी।
एक काम कीजिए, सारे पानी का एक एक कलर ला दीजिए। चलो गाइस फटाफट से निकलते हैं। जब तक वो मेरे लिए पानी लाएगा मैं ये गाड़ी लेके निकलने वाला हूँ। जल्दी जल्दी बैठते हैं। ये गाड़ी तो बहुत ही खतरनाक लग रही है। चलो चलो चालू हो जा, चालू हो जा, चालू हो जा। और ये चालू हो गई, निकलो यहाँ से।
अरे ये गाड़ी कहाँ जा रही है?
ये गाड़ी जाने वाली है मेरे घर पे, हट जाओ मिलिट्री वालों। और गाइस आप देख सकते हो हमने एक और गाड़ी को इनके शोरूम से निकाल लिया है। इस पुलिस वाले को मैंने पता नहीं कितनी बार पागल बना दिया, हर बार मैं उसको पागल बना देता हूँ। और ये खतरनाक सी गाड़ी हमें यहाँ पर मिल चुकी है। और उसने बोला था मुझे पहाड़ों पर मक्खन की तरह चलती है, पहाड़ों पर तो मक्खन की तरह चल रही है, पर उसने बोला था ये पानी के ऊपर भी चलती है। तो मैंने कभी किसी मिलिट्री व्हीकल को पानी के ऊपर चलते हुए नहीं देखा। लगता है आज ही वो दिन है। चलो फटाफट से इसको लेके चलते हैं और पानी के ऊपर चलाते हैं। तो गाइस क्या आप तैयार हो देखने के लिए? क्या ये गाड़ी चलने वाली है पानी पर या फिर हम डूब जाएंगे? Let's go. और ये क्या, ये तो सही में पानी के ऊपर चलती है। ये तो बहुत ही खतरनाक है। और ये देख सकते हो मेरी गाड़ी पानी के ऊपर चल रही है।
हाँ तो हम क्या करें?
तो गाइस ये गाड़ी तो सही में बहुत ही ज्यादा खतरनाक है। ये चल सकती है पानी के ऊपर, पहाड़ों पर भी बहुत ही अच्छी लगती है। ये सबसे यूनिक मिलिट्री व्हीकल मुझे लगी। अभी तक हमने तीन तीन मिलिट्री व्हीकल चुरा लिए। आपको सबसे खतरनाक कौन सी लगी फटाफट से कमेंट करके बता देना। अभी तक मुझे ये सबसे ज्यादा खतरनाक लगी है, पर जब हम वो 50 मिलियन डॉलर वाली चुराएंगे तब और भी ज्यादा मजा आने वाला है। Let's go, फटाफट चलते अपनी अगली गाड़ी चुराते हैं। तो गाइस मैंने सोचा उस पुलिस वाले शोरूम से एक और गाड़ी चुराने का, पर फिर मैंने सोचा कितनी बार मैं बार बार जाऊंगा एक एक गाड़ी चुराऊंगा। तो इस बार हम उसकी एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, सारी की सारी गाड़ी एक साथ चुराएंगे। गाड़ियां क्या, मैं तो उसका पूरा का पूरा शोरूम ही हड़पने वाला हूं, क्योंकि मैंने अपनी पूरी की पूरी यहाँ पर आर्मी खड़ी कर दी है। ये सिर्फ दो जने नहीं है, गाड़ियों में आप देख सकते हो बहुत सारे जने भर भर के मैंने बुलाए, उधर भी खड़े हैं। अभी हम सब साथ में जाएंगे और उस शोरूम पर धावा बोलेंगे। तो गाइस अभी आप देख सकते हो सारे के सारे लोग हमारे साथ आ रहे हैं हमारे पीछे पीछे, और हम उस शोरूम पर अटैक करने वाले, धावा बोलने वाले हैं। उस पुलिस वाले को बिल्कुल नहीं छोड़ेंगे। चार चार गाड़ियां भर के लोग हमारे साथ आ रहे हैं। चलो फटाफट से चलते हैं और उस शोरूम को खत्म करते हैं। मतलब शोरूम को खत्म नहीं करेंगे, उसके ओनर को मारेंगे, जितने जने सिक्योरिटी वाले उन सबको मारेंगे, सबको मार देंगे। उसके बाद वो शोरूम हमारा होने वाला है। आ जाओ आ जाओ, सबके सब मेरे पीछे आ रहे, जल्दी आओ। आज उस शोरूम वाले को हम नहीं छोड़ने वाले। हमने पहले तीन तीन गाड़ियां तो चुरा ली, अब मैं एक एक गाड़ी चुरा के बहुत ही ज्यादा बोर हो गया था, इसलिए एक ही बारी में पूरा का पूरा शोरूम चुराने वाले। आ जाओ आ जाओ, जल्दी जल्दी आ जाओ। तो गाइस उस शोरूम पर हम बस पहुंचने वाले, सारे लोग भी हमारे आ रहे हैं। और एक सेकंड, ये यहाँ पर क्या चल रहा है? अब ये कौन सा प्लान बनाया है इस पुलिस वाले ने?
और पुलिस ऑफिसर क्या हाल है?
मुझे पता था ये तुम ही हो सकते हो। तुमने ही मेरी तीनों की तीनों मिलिट्री कार चुराई है। मैं तुम्हें नहीं छोड़ूँगा।
ये देखो, पता नहीं कौन सी सिक्योरिटी इसने अपने लिए बुलाई है। रुक जाओ ऑफिसर, अभी बताता हूँ। बॉयज़, अब बोल पुलिस ऑफिसर, क्या करेगा तू?
हम लड़ेंगे, जब तक हम लड़ सकते हैं तब तक लड़ेंगे।
तो आजा फिर, देखते हैं कौन किससे जीतेगा।
अटैक!
हल्ला बोल! तो गाइस अभी यहाँ पर लड़ाइयाँ शुरू हो चुकी है और मेरे सारे के सारे लड़कों ने गोलियाँ चलाना शुरू कर दिया। हम भी मारेंगे। ये लो, किसी को मत छोड़ना, सबको आज हम खत्म करने वाले
अरे बॉस, हम किसी को नहीं छोड़ेंगे।
हाँ हाँ आज हम किसी को नहीं छोड़ने वाले। तो गाइस यहाँ पे लड़ाई शुरू हो चुकी है। फटाफट से मिनी गन निकालते हैं कि यही काम आने वाली है सबको खत्म करने के लिए। ये लो, फटाफट से आरपीजी निकालते हैं और ये कैच करो। बूम! और आप देख सकते हो कितने सारे जनों को एक ही बारी में उड़ा दिया। ये लो, आज तो हम इन सबको खत्म करके रहेंगे, किसी को नहीं छोड़ने वाले। ये लो, फिर से आरपीजी निकालनी पड़ेगी। अपनी आरपीजी सबसे बेस्ट है। ये लो, सबको उड़ा दूँगा। इन सबको हमें खत्म करना पड़ेगा अगर हमें वो शोरूम चाहिए तो। ये लो, किसी को नहीं छोड़ने वाला। मेरे बॉयज़, मारते जाओ मारते जाओ मारते जाओ, किसी को मत छोड़ना। तो गाइस यार, आज तो इस शोरूम के लिए लड़ाइयाँ होने वाली है, बहुत खतरनाक खतरनाक। उस पुलिस वाले ने बोला था हम आखिर तक लड़ेंगे, तो लगता है उसका आखिरी आ गया। अबे फायर ब्रिगेड कहाँ से आ रही है? अरे ये क्या, मैंने अपने लोगों के ऊपर अटैक कर दिया। कोई बात नहीं, ये लो, मारो मारो, सबको मारो, किसी को मत छोड़ना। तो गाइस यार, आखिरी दो तीन जने बचे, इनको भी फटाफट से हमने मार दिए। और ये ऊपर से क्या मारा, ये ले, यहाँ पे कौन है, मैं नहीं छोड़ूँगा। अच्छा ये तो मेरा बंदा है, और हम ये वॉर जीत गए। तो गाइस यार, आखिरकार हम ये वॉर जीत चुके हैं। आप देख सकते हो कितने लोगों को हमने मारा, जलाया, फोड़ा, डिस्ट्रॉय कर दिया, पर आखिरकार हम ये वॉर जीत गए। बॉयज़ बहुत बढ़िया, फटाफट से गाड़ियों में बैठो। यहाँ पर तो सारी की सारी गाड़ियाँ डिस्ट्रॉय हो चुकी है, बस ये गाड़ी बची है, ये बुलेट प्रूफ थी। चलो इसको फटाफट से लेके चलते हैं। अरे साइड हो जाओ, सबके सब मुँह पे खड़े हो। चलो फटाफट से चलते हैं और अपना शोरूम देखते हैं कैसा लग रहा है। तो गाइस यार फाइनली ये शोरूम बहुत टाइम बाद, बहुत चीजें करने के बाद हमारा हो चुका है। मुझे इस शोरूम की सिर्फ गाड़ियाँ चाहिए थी, पर हमने पूरा का पूरा शोरूम ही अपने नाम कर लिया है। और ये सब हो पाया हमारे इन लोगों की वजह से। इन सबने मेरी मदद करी और ये शोरूम हमारा हो चुका है। तो चलो यार फटाफट से अपने शोरूम में अपनी पहली पहली एंट्री करते हैं। अरे ये मिलिट्री वाला कैसे बच गया, तेरी तो टकले ये ले। और गाइस यार आप देख सकते हो ये तीनों की तीनों गाड़ियाँ हमारी हो चुकी है, ये पूरा का पूरा शोरूम ही हमारा हो चुका है। ए चलो चलो सब के सब यहाँ से बाहर निकलो, ये शोरूम हमारा हो चुका है। मेरे लड़कों फटाफट से पूरा का पूरा शोरूम खाली करवाओ, मुझे यहाँ पर कोई भी जना नहीं चाहिए। तो गाइस ये गाड़ी तो हमने अभी देख ली, पूरी पूरी बुलेट प्रूफ है, आरपीजी प्रूफ है और ये भी अच्छी है, पर मुझे देखनी थी ये सबसे मेन 50 मिलियन डॉलर्स की गाड़ी। चलो फटाफट से इसके अंदर बैठते हैं और देखते हैं इसमें ऐसा क्या खास है। इंटीरियर इसका बहुत ही ज्यादा अलग है और इसमें मुझे गन भी दिखाई दे रही है। वो भाई साहब क्या ही गन लगी हुई है। चलो गाइस यार इसको फटाफट से रोड पे थोड़ी टेस्टिंग कर ली जाए कैसी ये गाड़ी है।
और यार वो सस्ती वाली गाड़ी पानी पे चलती होगी तो ये वाली यार मेरे को लगता तो चलती तो होगी। और ये पुलिस वाले कहाँ से आ गए? मैं निकलो यहाँ से। और मैं ये कैसे हुआ? मैंने इतना सा टच किया और वो कहाँ गया? रुक जाओ, इसको भी टच करते हैं। ये ले। अरे ये तो सही में बहुत ही खतरनाक है। मैं गाड़ियों को बस थोड़ा सा टच कर रहा हूँ, वो कैसे हवा में उड़ जा रहे हैं। ये चीज़ तो सही में बहुत ही ज़्यादा खतरनाक और पावरफुल है। ये टच किया और ये उड़ गया। ये गाड़ी तो सही में बहुत ही ज़्यादा पावरफुल है। इतनी ज़्यादा पावरफुल आज तक मैंने कोई गाड़ी नहीं देखी। और ये मिलिट्री व्हीकल है और 50 मिलियन की। उसने बोला था कि ये गाड़ी वॉर में यूज़ हुई थी, इसलिए यार वो वॉर लगता है पक्का जीत ही गए होंगे जिसने भी इसको यूज़ किया होगा। मुझे तो ये गाड़ी बहुत ही ज़्यादा खतरनाक लगी। ये पुलिस वाले मेरा कुछ नहीं कर सकते। जैसे ही सामने आते ये रोड ब्लॉक कर रखा है, एक को उड़ाएँगे और ये दोनों के दोनों ही उड़ गए। उसकी गाड़ी पता नहीं कहाँ हवा में चली गई, पर अभी अभी हम इस गाड़ी को लेके जाने वाले हैं पानी में और देखते हैं क्या ये गाड़ी पानी के ऊपर चलती है। ये पुलिस वाले तो पूरा टाइम परेशान करते ही रहेंगे। अभी हम जाने वाले हैं सीधा पानी में। क्या 50 मिलियन डॉलर की एक मिलिट्री व्हीकल जो कि 1950 में वॉर लड़ी थी, वो चल पाती है पानी में, पता चलने वाला है। और जी हाँ, ये गाड़ी पानी के ऊपर भी चल सकती है। ये तो सही में बहुत ही खतरनाक है। ये पुलिस वाले आएँगे, ये तो पानी के ऊपर आ नहीं सकते, मैं आराम से आ सकता हूँ। ये देखो देखो कैसे कोशिश कर रहे हैं और ये डूब गए। अबे पुलिस वालों, तुम्हारी गाड़ी मेरे जैसे खतरनाक नहीं है। लो तो इनकी मदद करके मैंने इनको बाहर निकाल दिया। इसको भी बाहर निकालना पड़ेगा। अरे भाई साहब कहाँ जा रहे हो? ये बाहर निकलो। ये पुलिस वाले मुझे पकड़ रहे हैं और मैं यहाँ पर इनकी मदद कर रहा हूँ। ओ हेलीकॉप्टर आ गए, चलो यहाँ से निकलते हैं। तो गाइस ये गाड़ी सही में बहुत ही ज़्यादा खतरनाक है, पानी के ऊपर चलती है, इतनी ज़्यादा फास्ट चलती है, हर चीज़ ये कर सकती है। ये मिलिट्री व्हीकल सबसे खतरनाक है। तो गाइस आज की वीडियो से इतना ही। अगर आपको आज वीडियो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, पता नहीं वीडियो फटाफट से कमेंट करके बता दो। और गाइस Instagram और डिस्कॉर्ड डिस्क्रिप्शन में वहां पर जाके ज्वाइन फॉलो कर लेना। सबसे खतरनाक मिलिट्री व्हीकल आपको कौन सी लगी कमेंट करके ज़रूर बताना, और आपको इनमें से कौन सी चाहिए वो भी मुझे कमेंट करके बता देना। और हम मिलेंगे आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।